तालिबान के पास पैसे कहां से आते हैं आज एक एक डीटेल बताएंगे तालिबान को समझना है तो सबसे पहले आपको लोटना पड़ेगा शीत युद्ध के दौर में तालिबान के जन्म लेने के पीछे दो देशों की जंग को वजह माना जाता है और दुनिया ये भी मानती है कि तालिबान अमेरिका की वजहां से पैदा हुआ तालिबान एक पश्टो शब्द है जिसका मतलब होता है स्टूरेंट वो स्टूरेंट जिसे कट्टर स्लाम एडूकेशन मिली हूँ कतर सुनी पढ़े लिखे मुसलमानों ने उतर ही पाकिस्तान में तालिबान की सोच सिथापे की तालिबान को खड़ा करने में आριधीक मदद पहुanter पहुंचाई साथी आरब ने तालिबान के स्थापना का मकसद था अफगानिस्तान से विद्विशी सत्ता खत्म करना और वहां शरिया कानून की स्थापना और इस्लामिक मुल्क की स्थापना करना शुरवात में तालिबान सामन्तवाद और करप्शन के खलाफ लड़ाई लड़ता रहा और ऐसा करके उसने लोगों के भी जगहां बना ली लेकिन देखते ही देखते ये मूल विचार धारा से भटक गया 1980 के दशक में जब सोवियत संग ने अफगानिस्तान में फौज उठारी तब अमेरिका ने ही तालिबानी मुजाहिदिनों को हथियार और ट्रेनिंग दे कर भड़काया सोवियत संग को अफगानिस्तान छोड़ कर जाना पड़ा और ऐसे हुआ तालिबान का जन्द सोवियत संग की सेना जैसे ही वापस लोटी अलग-अलग जातियों में बटे लोगों में संखर शुरू हो गया इस तोरान 1994 में गुट ने हथियार उठा लिया और 1996 तक अफगानिस्तान के अधिकान शिस्से पर उस ने अपना आधिपत्ते जमा लिया उसने पूरे अफगानिस्तान में जबरन शरिया खानून के स्थापना कर दी इस गुट को तालिबान नाम दिया गया तालिबानी गुट में ज्यादतर पश्टूनों की भरती हुई तालिबान एतनी गहराई तक अपनी जड़े जमा चुका था कि अमेरिका का सबसे खतरनाक आपरिशन भी 20 साल कोशुश करने के बाद भी उसका खात्मा नहीं कर पाया तालिबान अफगानिस्तान को इस्लामिक अमिरात बनाना चाहता है 1996 में अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्सा था 2001 तक यहां की सरकार शरिया कानून के हिसाब से चली इस कानून में महिलाओं के स्कूल एजुकेशन पर बैंड था उन्हें बुर्खा और हिजाब पहनना अनिवारे था पुर्शों के लिए दाड़ी रखना और नमाज पढ़ना भी अनिवारे था तालिमान का संस्थाफक था मुल्ला उमर जो कभी ओसामा बिन लादें का बेहत खरीबी था मुल्ला का जन्म 1960 में कंधार के खाक्रेज में हुआ था मुल्ला की एक आख नहीं थी लेकिन वो बहुत ही घोंखार और शातिर था ऐसा दावा करते हैं कि अफगानिस्तान में सोव्यत संग के हमले के बाद मुल्ला जिहादी बन गया अमेरिका ने कभी मुल्ला उमर को जन्दा या मुर्दा पकड़ने पर एक करोड का इनाम रखा था वो इतनी सीक्रेट लोकेशन पर रहता था कि अमेरिका पंद्रह सालों तक उसे ढून नहीं पाया वैसे तालिबान को और अच्छे से समझने के लिए उसके पूरे स्ट्रक्चर को समझना जरूरी है तालिबान एक सरकार की तरहा काम करता है वो अपना प्रधान मंत्री भी चुनता है खबर है कि इस पहर मुल्ला बरादर को तालिबान का रिया प्रधान मंत्री चुना गया है इसके लावा मिलिटरी, इंटेलिजिंस, पॉलिटिकल, एकोनॉमिक्स और तेरा अन्ने मंत्राले भी मनाये जाते है यही नहीं तालिबान का अपना चीफ जस्टिस भी होता है इस वक्त मुल्ला अब्दुल्हकीम तालिबान का चीफ जस्टिस है किसे सजा मिलेगी, कौन सी सजा मिलेगी, यह सब खुद अब्दुल्हकीम ही तैय करता है मुल्ला अब्दुल्हकीम दोहा में रहता है इसके अलावा तालिबान के पास लिडर्शिप की काउंसल भी मौजूद है जिसमें सलहा देने के लिए अथारिटीज के साथ साथ 26 लोगों का एक दल है तालिबान को और डीटेल में समझने के लिए उसके पॉलिटिकल स्ट्रॉक्चर को भी समझी है इस वक्त तालिबान का मुखिया है मावा लावी हबतुला अखुनजादा मुला उमर का उत्तरधिकारे मुला अख्तर बलुचिस्तान में मैई 2016 में अमेरिका के ड्रोन हमले में बारा गया उसके बाद तालिबान की कमान आ गई अखुनजादा के पास अखुन जादा तालिबान का पुर्व चीफ जस्तिस रह चुका है तालिबान के पॉलिटिकल, माइनॉरिटी, धार्मिक और मिलिटरी सब का हेड अखुन जादा ही है कई बार अखुन जादा के मौत की अफवाहें ओड़ चुकी है मौला बरादर तालिबान के पॉलिटिकल विंग का चीफ है ये तालिबान का को फाउंडर माना जाता है दोहा में तालिबान का पॉलिटिकल आफिस है जिससे मौला गनी बरादर ही देखता है कुछ साल पहले तक मौला बरादर पाकिस्तान की जेल में बंद था लेकिन अब वही मुल्ला बरादर पाकिस्तान के शारों पर आतंग की नाच दिखा रहा है कभी अमेरिका ने उसके सिर पर एक करोड का इनाम घोशित किया था तालिमान का राज़्टितिक प्रमुख मुल्ला बरादर उन चार लोगों में से एक है जिन्होंने 1994 में अफगानिस्तान में तालिमान की शुरुआत की मुल्ला बरादर का जन्म 1964 में अफगानिस्तान के औरजगान प्रांक में हुआ था मुल्ला कंधार के मियावाद में एक मदरसे का संचालन किया खरता था कभे मुल्ला बरादर तालिबानी सेना का उप्रमुख पे रह चुका था तालिबान में तीसरे नंबर पर है मुल्ला मुहम्मद याकूब तालिबान के संस्थाफ़क मुल्ला उमर की ओलाद इस वक्त मुल्ला मुहम्मद याकूब मिलिटरी आपरेशन का कमांडर है तालिबान का पूरा मिलिटरी कन्ट्रोल उसी के हाथ मे lap मुल्ला मुछम्म्मद याखूब के इशारे पर ही तालिबान के आतंग की हमला करते है मुल्ला खुद अफगانिस्तान और अमेरिका की सेन पर हमले को लीड कर रहा है उत्तराधिकार की जंग जीतने के बाद उसे तालिबान का सबसे बड़ा नीता माना गया 2016 में उसने हिबतुल्ला अखुनजादा को आगे करके तालिबान का सरगना घुशिद कर दिया मुल्ला याकोब ऐसा करके तालिबान में होने वाली बगावत को रोकने में काम्याब रहा मुल्ला के बाद चौथे नंबर पर आता है सिराजुदीन मुजाहिरीन हक्कानी सिराजुदीन हक्कानी तालिबान के कमांडर रह चुके जलालुदीन हक्कानी का बेटा है सिराजुदीन हक्कानी अपने पेटा के बनाए हक्कानी नेट्वर्ग का नेत्रित्व करता है हक्कानी नेट्वर्ग पाकिस्तान और अफ्कानिस्तान बॉर्डर पर तालिबान की फंडिंग और आर्मी आर्टिलरी की देखरेख करता है अमेरिका ने सिराजुदीन को मोस्ट वांडे गोशित का रखा था ऐसा दावा किया जाता है कि हकानी नहीं अफगानिस्तान में आत्मगाती हमलों की शुरुवात की थी परव राश्ट्रोपती हामित करजाई पर हमले के पीछे हकानी नेट्वर्क ही था सिराजुदीन हकानी अपने ठिकाने बदलते रहता है ताकि कोई उसकी लोकेशन का पता न लगा सके सिराजुदीन हकानी के उम्र खरे 50 साल है